श्री सदगुरु महाराज की जय। सुमिरन से सुख होत है। Santmat के वर्तमान आचार्य पूज्यपाद महर्षि हरिनन्दन परमहंस जी महाराज। मंचासीन श्रद्धेय महात्मागण, धर्म प्रेमी सज्जन वृंद, आदरणीय माताओं एवं भक्तिमती बहनों, परमात्मा की सृष्टि बड़ी विचित्र है। इसे देखकर आश्चर्यचकित होना पड़ता है। ईश्वर ने इसे कैसे बनाया है? हम सूर्य, चंद्र, तारे आदि देखते हैं, ये शून्य में लटके हुए हैं और न जाने किस कौशल से निरंतर चलायमान है। इसी तरह ये धरती, वन, वृक्ष, पहाड़, नदी, सरोवर, समुद्र, सबको परमात्मा ने ही बनाया है। सबका सृजन उन्होंने ही किया है। समस्त सृष्टि का संचालन उन्हीं के अधीन है। उन पर हमारा कोई वश नहीं। अपनी रक्षा भी हमारे अख्तियार में नहीं है। हमारे रक्षक भी वे ही सर्वशक्तिमान परमात्मा हैं। बड़े बड़े हादसों में, प्राकृतिक आपदाओं में बहुत से लोग काल कवलित हो जाते हैं, किंतु इन्हीं आपदाओं में कई व्यक्तियों की आश्चर्यजनक ढंग से प्राण रक्षा हो जाती है। उन भाग्यबलियों के प्राण रक्षक परमात्मा के सिवा और कौन हो सकता है? इसकी इतनी सामर्थ्य है कि किसकी इतनी सामर्थ्य है? ऋषिकेश के एक साधु थे, बस से बद्रिकाश्रम जा रहे थे। पहाड़ों का सर्पिल और संकरा मार्ग, अलग बगल में सैकड़ों फीट गहरी खाइयां, बस चली जा रही थी। अचानक दुर्योग उपस्थित हुआ। सामने से आ रही एक बस के चालक से थोड़ी असावधानी हुई और जिस बस में साधु जी बैठे थे वह गहरे गड्ढे में जा गिरी। बस के सारे यात्री मारे गए, केवल दो ही प्राणी जीवित बचे, एक तो साधु जी और दूसरे एक छोटी सी बच्ची। अब विचार कीजिए, किसने उनकी रक्षा की? संत कबीर साहब कहते हैं, काल रूप चक्की चले सदा दिवस अरुणात, अगुण शगुन दोई पाटला तामे जीव पिसात। माया की चक्की चल रही है, उसमें अगुण शगुन रूपी दो पार्ट हैं। शगुन रूपी पार्ट को हम देख देख पाते हैं, किंतु अगुण रूपी पार्ट को हम देख नहीं पाते। इन दोनों पार्टों के बीच जीव पिसा रहे हैं, तामे जीव पिसात।
आसे पासे जोर है निपट पिसावे सोई, कीला से लागा रहे ताको विघ्न होई। सभी जानते हैं कि चक्की में अन्न के दाने पीसने के लिए डाले जाते हैं। अन्न के जो दाने कील से दूर जाते हैं वे ही पिसाते हैं। कील से सटकर रहने वाले दाने साबुत बच जाते हैं। यह कील से सटकर रहना क्या है? कील से सटकर रहना ईश्वर के निकट रहना है। ईश्वर के निकट रहना उनका सुमिरन ध्यान करने से होगा। जो ईश्वर का सुमिरन करते हैं उनकी रक्षा होती है। रामचरित मानस में है, जपहि नाम जन आरत भारी, मिटहि कुसंकट हो ही सुखारी। जब संकट सम्मुख आ जाए तो किसी का भी नाम ले लें और उद्धार हो जाए, ऐसा नहीं। लेकिन जो परमात्मा की शरण में जाते हैं, उनका सुमिरन करते हैं तो उनका उद्धार अवश्य होता है, उनकी रक्षा जरूर होती है। मान लीजिए एक पक्षी है, छोटी चिड़िया, वह एक वृक्ष पर बैठा है। शिकारी ने बाण मारा, उसने उड़कर भागना चाहा, लेकिन दूसरी डाल पर बाज बैठा है जो उसको शिकार बनाना चाहता है। अगर वह उड़कर शिकारी के बाण से स्वयं को बचाता है तो उसे बाज ले उड़ेगा, नहीं उड़ता है तो शिकारी के बाण से मारा जाएगा। उसके लिए दोनों तरफ मौत है। विवश और आर्त स्वर में भगवान को पुकारता है। सच्चे हृदय से की गई पुकार का फल क्या हुआ? शिकारी का बाण जो तो बाज को जा लगा और शिकारी को सर्प ने डस लिया। वे दोनों जो मारना चाहते थे स्वयं समाप्त हो गए। रक्षा किसकी हुई? जिसने प्रभु का स्मरण किया, पुकारा। जो सुमिरन करते हैं उनकी रक्षा होती है, संकट उन्हीं का टलता है। संत कबीर साहब ने कहा है, सुमिरन से सुख होत है, सुमिरन से दुख जाए, कह कबीर सुमिरन किए साई माही समाए। सुमिरन करने से सुख की प्राप्ति होती है और संकट टल जाता है। लेकिन कब? संत कबीर साहब कहते हैं, सुख में सुमिरन ना किया, दुख में किया याद, कह कबीर तादास की कौन सुने फरियाद। सुख में प्रभु का सुमिरन नहीं किया और दुख पड़ने पर उन्हें स्मरण करने लगे, तो कबीर साहब कहते हैं कि ऐसी दशा में फरियाद नहीं सुनी जाएगी, रक्षा नहीं होगी।
जो सुख में भी सुमिरन करते हैं, संकट काल में प्रभु उन्हीं की रक्षा करते हैं। मन में स्वाभाविक रूप से प्रश्न उठता है कि जब सुख दुख दोनों में प्रभु का सुमिरन करते हैं तो दुख क्यों आ जाता है? संत लोग कहते हैं कि कोई किसी को दुख नहीं देता, अपने कर्मों का फल ही सबके सामने दुख सुख के रूप में आता है। पूर्व के जीवन में जो कुसुकृत्य या कुकृत्य हमसे हुआ है, यह सुख या दुख उसी का प्रतिफल है। जो पूर्व जन्मों से इस जीवन तक सुमिरन करते आ रहे हैं और फिर भी विपत्ति आ रही है, तो यह पहले के किसी जीवन के किसी कर्म का फल है। सुमिरन से वह विपत्ति टल जाती है अथवा उसकी तीव्रता घट जाती है। सुमिरन करते करते परमात्मा का साक्षात्कार हो जाता है, उस उनकी प्राप्ति हो जाती है। महज प्राप्ति ही नहीं, भक्त उन्हीं में विलीन हो जाता है। वह कौन सा सुमिरन है जो भक्त को भगवान में मिला देता है? कहते हैं, जप तप संयम साधना सब सुमिरन के माही। हम लोग मानस जप, मानस ध्यान करते हैं, दृष्टि योग का साधन करते हैं, नादानुसंधान करते हैं, ये सब सुमिरन ही है। मुंह से बोलकर जो जप करते हैं या अंदर में जो शब्द हो रहा है उसको सुनते हैं, दोनों सुमिरन ही है। सुमिरन सुरत लगाई के मुख ते कछु न बोल, बाहर का पट दे कर अंतर का पट खोल। सुमिरन से सुख होता है। जो नादानुसंधान करते हैं उनको अपने अंदर सुख मिलता है। अंतर में होने वाले नाद को जब कोई पकड़ता है तो जैसे शक्तिशाली चुंबक भारी से भारी लोहे को खींच लेता है, उसी प्रकार वह नाद उसे अपनी ओर खींच लेता है। परमात्मा बड़े शक्तिशाली हैं, पूर्ण सामर्थ्यवान। हमारे अंदर होने वाले नाद उनकी उपस्थिति का द्योतक है और हमें पुकार रहा है। उसमें बहुत शक्ति है। विमल विमल अनहद ध्वनि बाजे। अनाहत ध्वनि कहाँ से आती है? कहीं बाहर से नहीं, बल्कि वह परमात्मा से निकलती है। हम लोग रोज पाठ करते हैं। अव्यक्त अनादि अनंत अजय अज आदि मूल परमात्म जो, ध्वनि प्रथम अस्फुटित पराधरा, जिनसे कहिए अस्फोट है सो। पहले पहल परमात्मा से शब्द निकला, उसे ही अनेक नामों से साधकों ने अभिहित किया। वही सार शब्द है, उसको जो पकड़ लेते हैं वे स्वयं खींचते चले जाते हैं। वह शब्द ही उन्हें अपने उद्गम स्थान की ओर खींचकर ले जाता है। पांच मंडलों के अलग अलग केंद्रीय शब्द हैं। शब्द हो रहा है, उसे कौन सुनते हैं? जो दृष्टि योग का साधन करते हैं। सुखमन के घड़ी राग सुनी, सुन मंडल लिवलाई, अकथ कथा विचारियो, मनसा मन ही समाई। जो अपनी वृत्ति का पहले मानस जप और मानस ध्यान के द्वारा सिमटाव करते हैं, फिर दृष्टि योग का साधन करते हैं तो मन भी समेट में आ जाता है। साधक की वृत्ति सिमटती है तो वह शब्द सुनता है। कहाँ? जहाँ स्थूल और सूक्ष्म का संधि स्थल है, वहाँ उसे केंद्रीय शब्द सुनने को मिलता है। निचले मंडल का केंद्रीय शब्द ऊपर के मंडल के केंद्रीय शब्द को पकड़, पकड़ा देता है। क्रमशः सूक्ष्म कारण और महाकारण मंडल का केंद्रीय शब्द सुनेंगे। महाकारण के केंद्रीय शब्द को जो सुनेंगे, उन्हें सार शब्द खींचकर ले जाता है, जो कैवल्य मंडल का केंद्रीय शब्द है। यही शब्द अंततः साधक को परमात्म पद में ले जाता है। बिना दृष्टि योग पूरा किए जो लोग कान बंद करके नादानुसंधान करते हैं, वे स्थूल शरीर का शब्द सुनते हैं और उस शब्द साधक, उस समय साधक बाहर की भी आवाजें सुन लेते हैं। नादानुसंधान कर रहे हैं, लेकिन किसी के बोलने की आवाज, भारी वाहनों के गुजरने की आवाज या किसी आघात से उत्पन्न हुई आवाज भी साधक को सुनाई पड़ जाती है। लेकिन स्थूल या सूक्ष्म मंडल के केंद्रीय शब्द को जब सुनेंगे, तब बाहर की आवाज नहीं सुन सकेंगे। जब आप दृष्टि योग का साधन करते हैं तो दृष्टि का सिमटाव सुषुम्ना में हो जाता है। स्थूल मंडल से आप ऊपर उठ जाते हैं और तब आपको बाहर का ख्याल नहीं रहता, बाहर होने वाला शोर आपके श्रवण में नहीं आता। दृष्टि योग का साधन पूरा कर लेने पर नादानुसंधान की क्रिया ठीक ठीक होती है। तब जो आवाज आप सुनते हैं उसी के लिए कहा है, विमल विमल अनहद धुनि बाजे, सुनत बने जाको ध्यान लगे। जिनका ऐसा ध्यान लग जाता है वे ही विमल विमल अनहद ध्वनि को सुन पाते हैं। लेकिन ध्यान लगाने के लिए संत कबीर साहब ने कहा है, दो कर जोरी शीश चरणन दे, भगति अचल वर मांगरी। किरणों को जोड़ो अर्थात दृष्टि योग का साधन करो। दृष्टि योग का साधन किए बिना लोग उस मधुर ध्वनि को नहीं सुन सकेंगे। वह मधुर ध्वनि तो निरंतर हो रही है, लेकिन हम वहां हैं ही नहीं। जिस तरह किसी कमरे में बातें हो रही है, हम उस कमरे में होंगे तभी तो उन बातों को सुन सकेंगे। जहां अनहद ध्वनि हो रही है, हम वहां पहुंचे ही नहीं हैं, अन्यत्र हैं, दूसरे झमेलों में उलझे हैं। फिर आप उस ध्वनि को कैसे सुनेंगे? यह हम शरीर में तो हैं, लेकिन बाहर के ख्याल में हैं। इंद्रियों के संग होकर हम बहिर्मुख हो गए हैं। इंद्रियों के संग में से छूटकर अपना सिमटाव अंदर की ओर करना होगा, तब हम उस मधुर ध्वनि को सुन सकेंगे। इस तरह जो सुमिरन करते हैं, उन्हीं के लिए कहा गया है कि सुमिरन से सुख होता है। ऐसे साधक को अंदर में सुख होता है, बहुत सुख प्राप्त होता है। उसके सामने बाहर का सुख फीका हो जाता है। आंतरिक सुख प्राप्त करने वाले साधक का मन बाह्य सुखों की ओर नहीं जाता। ब्रह्म पीयूष मधुर शीतल जो पय मन सो रस पावे, तो कत मृग जाल रूप विषय कारण निशिवासर धावे। जिनको ब्रह्म रूपी अमृत की प्राप्ति हो जाती है, उनका मन फिर मृग तृष्णा जल के समान झूठे विषय सुख की ओर क्यों जाएगा? एकाग्रता की पराकाष्ठा पर विमल विमल अनहद ध्वनि सुनाई पड़ती है। फिर पूर्वकृत कर्म के फल भोग का अवसर भी आ जाए तो उसकी तीव्रता का कुछ ज्ञान नहीं होता। भगवान बुद्ध के एक शिष्य थे, जंगल के शांत एकांत स्थल में ध्यान कर रहे थे। उनसे द्वेष करने वाले कुछ लोग उसी दशा में उन्हें डंडे से पीटने लगे। उन लोगों ने डंडे के प्रहार से उनके हाथ पांव की हड्डियां तोड़ दी, लेकिन शिष्य ध्यान मग्न ही रहे, उन्हें कोई पीड़ा ही नहीं हुई। जब वे समाधि से बाहर आए तो देखा कि हाथ पैर तो किसी काम के योग्य रह नहीं गए हैं। ध्यान साधना में वे बहुत ऊपर उठ चुके थे, उनको योग शक्ति प्राप्त हो गई थी। अपने योग बल से वे आकाश मार्ग से भगवान बुद्ध के पास पहुंचे। बोले कि भगवान, यह शरीर अब किसी काम के लायक नहीं रह गया है, अतः मैं इसे त्याग देना चाहता हूँ। इसके लिए आपकी अनुमति लेने आया हूँ। भगवान बुद्ध की अनुमति लेकर उन्होंने अपना शरीर त्याग दिया। सच्चे साधक को ऐसा विलक्षण अधिकार हो जाता है, शरीर में रहते हुए दुखों से छूट जाता है। साधारण लोग भी जिन्होंने उस अवस्था को प्राप्त नहीं किया है, किंतु ध्यान भजन श्रद्धा पूर्वक कर रहे हैं, बड़े बड़े संकटों से बच जाते हैं। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने भी कहा है, जपहि नामु जन आरत भारी, मिटहि कुसंकट हो ही सुखारी। संकट काल में सबों को परमात्मा की याद आती है। नास्तिक लोग जो कहते हैं कि हम परमात्मा को नहीं मानते, उन्हें भी संकट की घड़ी में परमात्मा की याद आती है।
भागलपुर बिहार में ऐसे ही एक नास्तिक थे। वे कहते थे कि जिनको हम आंखों से नहीं देखते हैं उन्हें नहीं मानते हैं। ईश्वर को तो दे, नहीं देखते, उसे क्यों माने? ईश्वर है, यह बात उन्हें कौन समझावे। एक बार ऐसा हुआ कि सावन या भादों के महीने में कई लोग नाव से गंगा नदी पार कर रहे थे। उन लोगों में से नास्तिक महानुभाव भी थे। नाव जब बीच नदी में पहुंची तब अचानक तूफानी हवा चलने लगी। उत्तेजित लहरों के थपेरों से नाव की दशा डूबने डूबने को हो गई। नाव पर सवार सभी यात्री भयभीत होकर प्रभु का स्मरण करने लगे, उन्हें पुकारने लगे। संकट की उस घड़ी में परमात्मा को पुकारने वालों में वे नास्तिक महानुभाव भी थे। ईश्वर की मौज ऐसी हुई कि तूफानी हवा का वेग थोड़ी देर में ही शांत हो गया और नाव में सवार सभी यात्री सकुशल गंगा के पार पहुंचे। प्रकृतिस्थ होने के बाद अन्य यात्रियों के नास्तिक महानुभाव से पूछा, आप तो परमात्मा को नहीं मानते, फिर भी आप उन्हें क्यों पुकारने लगे? लज्जित होकर नास्तिक महानुभाव ने खेद प्रकट करते हुए कहा, नहीं भाई, एक ऐसी शक्ति अवश्य है जो अदृश्य होकर भी सारी सृष्टि का संचालन करती है। उसी के कारण सबकी रक्षा होती है। यह किसी और के वश की बात नहीं है। परमात्मा के सिवा और कोई संकट को दूर करने में समर्थ नहीं है। नास्तिक आस्तिक सबको यह मानना पड़ता है। जो श्रद्धा युक्त होकर सुख दुख में हमेशा सुमिरन करते हैं, परमात्मा उनकी पुकार अवश्य सुनते और उनके संकट दूर कर देते हैं। जो सुख में सुमिरन नहीं करते, सिर्फ दुख में प्रभु को पुकारते हैं, उनकी पुकार नहीं सुनी जाती। ऐसे लोगों के लिए ही संत कबीर साहब ने लिखा है, कह कबीर तादास की कौन सुने फरियाद। उनकी फरियाद नहीं सुनी जाती, इसलिए सुख में भी सुमिरन करना चाहिए। यह प्रवचन महर्षि मेँहीँ आश्रम कुप्पाघाट भागलपुर में दिनांक 4 जुलाई 2011 ईस्वी को साप्ताहिक सत्संग के सुअवसर पर हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।